स्वागत है आप सभी का DRISHTI ias के इस यूट्यूब चैनल में। DRISHTI ias ने यूपीएससी के साथ साथ राज्य लोक सेवा आयोग के लिए भी कई प्रकार के कार्यक्रम प्रारंभ किए हैं ताकि परीक्षार्थी उसका लाभ उठाकर चयनित हो सकें। इसी प्रक्रिया में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के परीक्षार्थियों के लिए उत्तर लेखन में बेहतर गुणात्मक सुधार के लिए यह कार्यक्रम प्रारंभ किया है। हालांकि इसका लाभ अन्य लोक सेवा आयोग या यूपीएससी के परीक्षार्थियों को भी मिलेगा। उत्तर लेखन के कौशल में बेहतर गुणात्मक वृद्धि के लिए यह कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसमें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के जो मुख्य परीक्षा के प्रश्न हैं उन्हीं को विश्लेषित करके आप तक हम पहुंचा रहे हैं ताकि आप समझ सकें उस रणनीति को, उस तकनीकी को, किसी भी उत्तर का प्रस्तुतिकरण किस प्रकार से बनाया जाना चाहिए, किस प्रकार से उत्तर में मॉडल, डायग्राम या ओवरऑल प्रेजेंटेशन में कितने वर्ड्स किस टर्म पे खर्च करने चाहिए, कैसे आप प्रेजेंट करेंगे, प्रस्तुत करेंगे, इन सभी रणनीतियों को, तकनीकियों को आप तक हम संप्रेषित कर रहे हैं। मैं संजीव श्रीवास्तव, भूगोल, पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी एवं आपदा प्रबंधन के लिए यह कार्य आपके लिए कर रहा हूँ। हालांकि थर्ड पेपर में जो इकोनॉमिक्स से कंसर्न कुछ प्रश्न होते हैं उनका कहीं ना कहीं अंतर संबंध भूगोल से भी होता है। जैसे आज का जो प्रश्न है वह फर्स्ट पेपर में भूगोल के साथ या भूगोल के अंतर्गत जो आया है उससे संबंधित नहीं है। थर्ड पेपर में जो इकोनॉमी के से कंसर्न है, संबंधित है, उस प्रश्न को विश्लेषित करेंगे। हालांकि उसका सीधा अंतर संबंध भूगोल से भी है। तो आप समझिए प्रश्न और प्रश्न के उत्तर में किन किन बारीकियों का हमें ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, चलते हैं, देखते हैं पहले प्रश्न को। 2021 में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जो मुख्य परीक्षा आयोजित किया था उसी परीक्षा के मुख्य प्रश्नों को विश्लेषित कर रहे हैं। लगभग सात प्रश्न आप तक पहुंच चुके हैं। ये थर्ड पेपर का जो भूगोल और इकोनॉमी दोनों से संबंधित है, आज उसको विश्लेषित करेंगे। तो चलते हैं, देखते हैं पहले प्रश्न को। प्रश्न आपके सामने है, उत्तर प्रदेश का देश के खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में, यहाँ यूपी तो है ही, साथ ही साथ खाद्यान्न फसल, ये ध्यान रखना है। इसके लिए सबसे बढ़िया तरीका मैं यही अपनाता हूँ कि पहले एक दो जो कुछ अच्छे परीक्षार्थी हैं, उन्होंने मुख्य परीक्षा दिया है या साक्षात्कार दिया है, कुछ उसमें सिलेक्टेड भी हैं, उनसे मैं इस प्रश्न पर राय ले लेता हूँ, भाई आप इस प्रश्न के संदर्भ में क्या सोचते हैं। हालांकि इसके बाद उसको उन, उनको उत्तर ही बताता हूँ कि नहीं, इसको आप ऐसे नहीं ऐसे करें तो और बेहतर गुणात्मक प्रकार से उत्तर प्रस्तुत होगा, बेहतर अंक आपको प्राप्त होगा। और तब ये समझ में ज़रूर आता है कि सामान्य तौर पे जो बेहतर या अच्छे परीक्षार्थी भी हैं उनके सोच का या मात्रात्मकता और गुणात्मकता का क्या स्तर हो सकता है। मैं अंडरस्टिमेट नहीं कर रहा, लेकिन ओवरऑल उसके बाद हम उत्तर के गुणवत्ता गुणवत्ता को या उसके पॉइंट्स को कैसे प्रेजेंट करेंगे, फिर फॉर्मेटिंग के साथ आते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले प्रश्न की समझ अर्थात understanding of the question which is directly and proportionately concern with the demand of the question. Then हम चलेंगे उसके प्रेजेंटेशन अर्थात प्रस्तुतिकरण पर। तो उत्तर प्रदेश का देश के, देश में खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में, यहाँ उत्पादकता नहीं है, उत्पादन है, प्रमुख स्थान है। Means UP is the leading, इसका वैसे इंग्लिश ट्रांसलेशन बेटर होगा, बता दें आपको। Uttar Pradesh has prominent position in the production of food crops in the country. Evaluate the statement, इस कथन का मूल्यांकन कीजिए। अर्थात कथन यह है कि उत्तर प्रदेश खाद्यान्न फसलों में टॉप पर है या प्रमुख स्थान रखता है। इस कथन का मूल्यांकन कीजिए। सबसे पहले तो अंडरस्टैंडिंग ऑफ द क्वेश्चन में यह आता है, क्या ऐसा है, अर्थात उत्तर प्रदेश प्रमुख स्थान रखता है? जी हाँ, ऐसा है। उत्तर होगा जी हाँ। लेकिन ओबियसली हमें कई बार आप देखेंगे लोग बोलते हैं कंटेंट कम से कम दो या उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता, ऐसा गलत है। आपसे कहा जा रहा है कोई बहुत महान है तो उसके महानता के पक्ष में कुछ तथ्य आपको देने होंगे ना। जैसे उत्तर प्रदेश खाद्यान्न फसलों में सबसे पहले यहाँ एक बिंदु है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, जहाँ विद्यार्थी कई बार अच्छे ध्यान के साथ, ध्यान का तात्पर्य है एक डिसिप्लिन के साथ, वो भटक जाते हैं, गन्ना आदि को भी इसमें शामिल कर देते हैं, दलहन को भी शामिल कर देते हैं। खाद्यान्न में न गन्ना आएगा न दलहन आएगा, केवल हम खाद्यान्न का ही यहाँ, यहाँ पर मूल्यांकन करेंगे। और दूसरा ये कि कुछ तथ्य देंगे, तो क्या ऐसा है? तो जी हाँ, ऐसा है। उत्तर प्रदेश खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में लीडिंग है। क्लियर हो रहा है? तो इसके मूल्यांकन की प्रक्रिया में हमें कुछ समर्थन में तथ्य देने होंगे, समर्थन में तथ्य प्रस्तुत करने होंगे, और वही कृषि विकास तथा प्रमुख स्थान के कारक भी होंगे। अर्थात हमें प्रश्न की अंडरस्टैंडिंग में ये निकल कर आता है, हमें उसको कैसे एक्सप्लेन करना है, तो इसको दो पॉइंट्स में हम बांट दिया मैंने। समर्थन में तथ्य प्रस्तुत करना होगा कि भाई क्यों आखिर उत्तर प्रदेश खाद्यान्न उत्पादन में प्रमुख स्थान पर है, कैसे हम कह सकते हैं। और दूसरा, कृषि विकास तथा प्रमुख स्थान के कारक भी साथ में हम डिस्कस करेंगे। क्लियर हो गए? क्लियर हो गया आपको? तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, अगर भारत और उत्तर प्रदेश की हम तुलना करें तो जो भूमि संसाधन है, भारत यूएसए के बाद भूमि संसाधन में सर्वाधिक धनी है। हमारे पास 40 परसेंट, ये ध्यान रखिएगा, हमारे पास 40 परसेंट टोटल प्लेन एरिया है, 40 परसेंट टोटल प्लेन एरिया है। अर्थात भारत यूएसए के बाद भूमि संसाधन में सर्वाधिक धनी है और भारत का जो टोटल प्लेन है वो 41 परसेंट है। लेकिन ध्यान रखिएगा, भारत में सर्वाधिक धनी है उत्तर प्रदेश, तो कहीं ना कहीं यह सपोर्ट कर सकता है कृषि के प्रक्रिया को, है ना। यूपी भारत के कुल मैदान का 12 परसेंट रखता है। अब आप सोचिए कि पहाड़ी या पर्वतीय, पठारी, मैदानी सब है, लेकिन उत्तर प्रदेश में जो मूल कृषि योग्य मैदानी भूमि है वो 12 परसेंट है। तो भारत ही नहीं, विश्व में भूमि संसाधन की प्रक्रिया में यदि तुलना करें हम तो उत्तर प्रदेश काफ़ी धनी होगा। हालांकि ये एक जस्ट मैंने फैक्ट दे दिया, उत्तर के प्रेजेंटेशन में आएंगे तो बताएंगे। तो या इस यहाँ पे पहले हम कुछ और तथ्य दे दें, जैसे यूपी भारत के कुल खाद्यान्न उत्पादन का कुल खाद्यान्न उत्पादन का लगभग सत्रह दशमलव पैंतालीस परसेंट उत्पादित करता है। ये डेटा आपको आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सत्रह दशमलव पैंतालीस परसेंट उत्पादित करता है। वहीं चावल के लिए हम देखें, कुल खाद्यान्न था ये, चावल का देखें तो भारत के कुल चावल के उत्पादन का बारह परसेंट, गेहूं का देखें तो सत्ताईस, ये हालांकि अब अट्ठाईस हो गया है, अट्ठाईस दशमलव अठहत्तर परसेंट, और ये नंबर वन है, टॉप रैंक है। अर्थात उत्तर प्रदेश गेहूं के उत्पादन में पूरे भारतवर्ष में टॉप रैंक पर है। यहाँ पर यूपी भारत के कुल उत्पादन का, ये मैं लिख नहीं रहा हूँ, है ना, तो चावल, कुल खाद्यान्न, चावल, गेहूं, इसके साथ लीजिए तो मक्का, जौ, ज्वार, बाजरा, यानी मक्का, कुल मक्का का सात परसेंट क्लियर हो गया। जौ का लें तो तेईस परसेंट, और जौ में भी टॉप पर है। ज्वार का लें देखो, खासकर जो जौ है, हालांकि जौ खाद्यान्न के तौर पे बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया था, लेकिन काफ़ी महत्वपूर्ण है। पहले हम डेटा दे दें। जो ज्वार है वो लगभग साढ़े पाँच परसेंट है और जो बाजरा है वो ग्यारह परसेंट है। अब देखो ध्यान से, तो यही खाद्यान्न फसल है टोटल। खाद्यान्न में दलहन, तिलहन या गन्ना आदि नहीं आएगा, कपास आदि नहीं आएगा, खाद्यान्न फसल ही है। These are called the food grains. तो ये डेटा आप देखो ध्यान से, चावल के उत्पादन में भारत, उत्तर प्रदेश जो है दूसरे स्थान पर है। हालांकि अन्य सभी में तो नहीं है इसी प्रकार से, लेकिन ओवरऑल आप देखेंगे तो खाद्यान्न फसलों में उत्तर प्रदेश का जो कंट्रीब्यूशन है और टोटल आप देखिए तो लगभग साढ़े सत्रह परसेंट है। एक तरफ पूरा भारत, तो लगभग one fifth total food grains का प्रोडक्शन अकेले उत्तर प्रदेश कर रहा है, जबकि मैदान इसके पास बारह परसेंट ही है। अन्य फसलों को छोड़ दें आप, अर्थात जो कुल उत्पादन की प्रक्रिया है वो ज़्यादा बेहतर स्थिति में है उत्तर प्रदेश में तुलनात्मक रूप से अन्य राज्यों के, है ना। तो यहाँ पर सिंपली मैंने अंडरस्टैंडिंग ऑफ द क्वेश्चन में आपको तथ्य दिया कि क्या सच में ऐसा है कि उत्तर प्रदेश भारत के खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में प्रमुख स्थान पर है? तो जी हाँ, बिल्कुल ऐसा है, ऐसा है। इसके समर्थन में तथ्य क्या होगा? तो यही तथ्य हमें प्रस्तुत करना होगा। हम सीधे-सीधे उत्तर प्रदेश में उत्पादित खाद्यान्न फसलों की एक तुलना कर देंगे और तुलना में जो टोटल कंट्रीब्यूशन है उत्तर प्रदेश में उत्पादित खाद्यान्न फस-, विविध फसलों का, उसका डेटा दे देंगे और ये डेटा एकदम पुष्ट करेगा, अर्थात जो स्टेटमेंट है उसको सही मा-, प्रूव करेगा। पहला ये हो गया। दूसरा, इस कथन का मूल्यांकन कीजिए या अवलोकन, इवेलुएट है हालांकि इस प्रक्रिया में मूल्यांकन हम कैसे करेंगे, तो कौन-कौन से ऐसे कारक हैं। अब यहाँ पे मैं ज़रूर आपसे चर्चा करना चाहूँगा, क्योंकि कई बार प्रश्न को बड़ा हम सरलता से लेते हैं। जैसे महाराष्ट्र में भी मिट्टी बहुत है, उत्तर प्रदेश में भी बहुत है, लेकिन महाराष्ट्र की मिट्टी गन्ना और कपास के उत्पादन के लिए ज़्यादा फेवरेबल है, वहीं उत्तर प्रदेश की मृदा खाद्यान्न फसलों के लिए तुलनात्मक रूप से ज़्यादा फेवरेबल है। अर्थात जलोढ़ मिट्टी का उत्तर प्रदेश में होना खाद्यान्न फसलों के उत्पादन के प्रक्रिया को ज़्यादा प्रोत्साहित करता है तुलना में वाणिज्यिक फसल जैसे कि कपास या गन्ना। काली मिट्टी को कपासी मिट्टी कहते भी हैं, आपको पता ही होगा। अर्थात ध्यान सोचिए तो भौतिक कारक उत्तर प्रदेश में जो उपलब्ध हैं वो खाद्यान्न की कृषि की प्रक्रिया को सपोर्ट करते हैं, समर्थन देते हैं, और तब जाकर के अंततः निष्कर्ष के तौर पे ये तथ्य सामने आता है। जस्ट मैंने एक पॉइंट दिया, इवेलुएट अर्थात मूल्यांकन करने के प्रक्रिया में हम उन कारकों की तलाश करेंगे, समझेंगे, जानेंगे। जैसे उत्तर प्रदेश का लगभग बयालीस परसेंट पार्ट हरित क्रांति का प्रदेश है।
कहीं कहीं अड़तीस परसेंट भी मिलेगा, बट अबाउट फोर्टी परसेंट है। Forty percent area of UP is directly concern with the process of successful process of green revolution. और रेस्ट जो एरिया है सेकेंड फेज का, वहाँ प्रथम दौर के अंतर्गत तो हरित क्रांति नहीं हुई थी। जैसे पूर्वी उत्तर प्रदेश के लगभग नौ जिले, उत्तर प्रदेश में पूर्वी उत्तर प्रदेश के नौ जिलों को हरित क्रांति के द्वितीय चरण में चिन्हित किया गया कि यहाँ हरित क्रांति होगी, जिनमें खुद माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का जो एरिया है गोरखपुर, वहाँ उसको भी चयनित किया गया, देवरिया को भी चयनित किया गया। सफलता उस स्तर पर नहीं मिली जिस स्तर पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हरित क्रांति को मिली थी, लेकिन फिर भी चयनित किया गया। और हरित क्रांति कहीं ना कहीं उत्पादन और उत्पादकता दोनों प्रक्रियाओं को तेजी से बढ़ाने में सक्षम है। अब ये तथ्य और इसका विश्लेषण का प्रारूप आप समझ पा रहे हो। तो यहाँ पर प्रश्न और प्रश्न के उत्तर के लिए ये तो just understanding of the question मैंने आपको बताया। अब इसके बाद बनेगा प्रेजेंटेशन। तो मैं कॉपी कर ले रहा हूँ इसी को और ये मिटा के मैं प्रेजेंटेशन बना दे रहा हूँ, जैसे अन्य प्रश्नों में आपने देखा होगा। प्रेजेंटेशन का मतलब होता है हम उत्तर को कैसे लिखेंगे, किस पॉइंट पे कितना शब्द खर्च करेंगे, इन सबको मैं डिटेल में आप तक आपको समझा देता हूँ। देखिए प्रश्न ये रहा आपके सामने, इसका हम प्रस्तुतिकरण बनाते हैं, इसी को इंग्लिश में कहते हैं प्रेजेंटेशन। ठीक है, अर्थात कौन-कौन से पॉइंट्स यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, पहली बात, किस पॉइंट पर हम कितना शब्द खर्च करेंगे, और इसके साथ-साथ हम कौन-कौन सा मॉडल या डायग्राम देंगे, ताकि ये सम एग्जामिनर को श्रृंगारिक और बेहतर गुणवत्-, गुणात्मकता से भरा हुआ उत्तर लगे, ताकि अधिक से अधिक आपको अंक प्राप्त हो सके। तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश का देश में खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में प्रमुख स्थान है, इस कथन का मूल्यांकन कीजिए। तो इसका परिचय प्रारंभ होगा उत्तर प्रदेश प्रारंभ से ही, प्रारंभ मतलब परंपरागत रूप से ही खाद्यान्न फसलों के उत्पादन प्रक्रिया में देश का अग्रणी राज्य रहा है, अर्थात इस स्टेटमेंट को आप सपोर्ट करें। इसको हम कहेंगे परिचय अर्थात इंट्रोडक्शन, और इस पर हम खर्च करेंगे लगभग तीस शब्द मैक्सिमम, पच्चीस से तीस शब्द। इंट्रोडक्शन में पच्चीस से तीस शब्द हम खर्च करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे सर ने बताया कम, परंतु कहना है पच्चीस से तीस शब्द, तो यहाँ पर परिचय के में हम उस डेटा को भी देंगे जो इसके पहले वाले पेज पे मैंने दिया था कि कुल खाद्यान्न में सत्रह दशमलव पैंतालीस परसेंट कंट्रीब्यूशन उत्तर प्रदेश का है, गेहूं में साढ़े अट्ठाईस मतलब उनतीस के आसपास हो जाता है, चावल में बारह परसेंट। तो जो जो परसेंटेज है खाद्यान्न फसलों का उसकी चर्चा करेंगे और यहाँ पर यह भी इंडिकेट कर देंगे कि खाद्यान्न फसल कौन-कौन से हैं। खाद्यान्न फसल, क्योंकि यहाँ पर भी भटकाव नहीं होना चाहिए, इसकी की चर्चा करेंगे हम। यहाँ पर गन्ना, कपास या किसी भी अन्य फसल की चर्चा नहीं करेंगे। प्रश्न की मांग यही है कि हम अनुशासित प्रकार से प्रश्न का उत्तर दें। तो परिचय पच्चीस से तीस शब्द देखेंगे, डेटा देंगे, है ना, खाद्यान्न फसलों का, और जो प्रमुख खाद्यान्न फसल है उस श्रृंखला में, तो वही स्पष्ट हो जाएगा। अब यहाँ के बाद हम आएंगे कि आखिर इसका मूल्यांकन हम कैसे करें, तो वे कौन-कौन से कारक हैं जिनके आधार पर उत्तर प्रदेश खाद्यान्न फसलों के उत्पादन प्रक्रिया में प्रमुख स्थान प्राप्त करता रहा है या प्रमुख स्थान पर है, उन कारकों का मूल्यांकन करें, है ना। तो उन कारकों पर चलेंगे, कारकों की चर्चा, ये उत्तर का मेन बॉडी हो जाएगा। ये परिचय था, यहीं से आप प्रश्न को शुरू करेंगे, प्रारंभ करेंगे, उत्तर का प्रारंभ। कारकों की जब चर्चा करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक चार्ट देंगे और उस चार्ट के माध्यम से ये बताएंगे कि कृषि के जो निर्धारक घटक हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं और उत्तर प्रदेश में खाद्यान्न की कृषि प्रक्रिया को वे कारक किस प्रकार से समर्थन देते हैं। मैं रिपीट करता हूं, कृषि के वे कौन-कौन से निर्धारक घटक हैं या कारक हैं, जैसे मिट्टी, ढाल, वर्षा या जलवायु, तापमान, इसके साथ साथ जो आधुनिक फैक्टर हैं संरचनात्मक, संस्थागत और साथ साथ सरकार की नीतियां या हरित क्रांति या अन्य प्रकार की क्रांतियां, है ना। तो ओवरऑल वो कितना सपोर्ट करते हैं, समर्थन दे पाते हैं उत्तर प्रदेश में खाद्यान्न के कृषि प्रक्रिया को, और इसी के आधार पर हम इसका मूल्यांकन करेंगे, है ना। तो ये चार्ट देंगे, वो चार्ट कौन सा हम बताएंगे आपको, और इसका विश्लेषण करेंगे जिसमें जो कुछ संसाधनात्मक महत्व, जैसे उत्तर प्रदेश और भा-, जो भारत का कुल भूमि है उसकी एक तुलना हमने प्रारंभ में ही किया था, थोड़ा उस प्रकार का भी तुलना करेंगे, है ना। तो या उसको हम चाहें तो प्रारंभ में भी लिख सकते हैं, जैसे इंट्रोडक्शन में लिखेंगे उत्तर प्रदेश प्रारंभ से ही खाद्य उत्पादन या खाद्यान्न उत्पादन प्रक्रिया में भारत का अग्रणी राज्य रहा है, जिसके कई सम्मिलित कारक हैं।
उदाहरण स्वरूप भारत यूएसए के बाद मैदान या भूमि संसाधन में विश्व का सर्वाधिक धनी राष्ट्र है। वहीं उत्तर प्रदेश भारत का सबसे धनी राष्ट्र है, जो कुल मैदान का 12% रखता है। यहाँ यह स्पष्ट हो गया कि भाई इसके पास एरिया कृषि का बहुत बड़ा है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के लगभग 75% भाग सिंचित है, अर्थात सिंचाई एक बहुत बड़ा घटक है, कंपोनेंट है, जो कृषि के प्रक्रिया को सीधे सपोर्ट करता है। और आपने भूमि संसाधन और साथ में जल अर्थात सिंचाई की उपलब्धता से इस तथ्य की पुष्टि की। और उसके बाद आप चले आइए उस चार्ट पर, है ना, उस चार्ट पे, और थोड़ा सा संसाधनात्मक महत्व इसकी तुलना कर देंगे। यहां पर कुछ हम मैप भी दे देंगे, आ रहा है समझ में। इसके अलावा थोड़ी चर्चा कर देंगे हरित क्रांति पर स्पेशली, इसका भी एक मैप दे देंगे। क्लियर हो रहा है? और जब इतना देंगे तो बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश न केवल खाद्यान्न में अग्रणी राष्ट्र राज्य है भारत का, बल्कि वो आगे भी रहेगा। मैं उम्मीद कर रहा हूं आप समझ पा रहे होंगे। तो अब हम लोग शब्दों को लें तो 125 शब्द में इस प्रश्न का उत्तर हमें देना है, 125 वर्ड्स। 25 से 30 शब्द हमने ले लिया है, तो 80 शब्द के आसपास का हम और यहाँ पर मूल्यांकन करेंगे। तो यहाँ पर सिंपल है, जो कारकों की चर्चा और चार्ट देंगे इसके साथ ये लगभग जाएगा 40 से 45 शब्द में, और संसाधनात्मक महत्व जो लेंगे वो लेंगे लगभग हम 20 शब्द में। 20 से 30 ले लेते हैं, 20 से 30 शब्द। अगर 40 और 30 लेते हैं तो 70 हो जाता है लगभग, मान के चलिए। फिर कंक्लूजन आएगा, थोड़ा हरित क्रांति या अन्य चर्चा करेंगे, निष्कर्ष, है ना। तो लगभग 10 शब्द का तो निष्कर्ष हो ही जाएगा, हम चाहें तो नहीं भी दें, कई बार निष्कर्ष के बगैर भी उत्तर बहुत श्रृंगारिक या बेहतर लगता है, गुणात्मक लगता है। अब लगभग आपके 110 शब्द का प्रेजेंटेशन, 115 शब्द का प्रेजेंटेशन हमने तैयार कर दिया। और यदि आप इस अनुशासित तरीके से लिखते हैं कि इस प्रकार के पॉइंट्स पे हम इतने ही शब्द खर्च करने हैं, उत्तर बड़ा ही बैलेंस बनता है, नियोजित होता है। क्योंकि यदि किसी का सिर बहुत बड़ा कर दिया जाए, चाहे जितना भी खूबसूरत बना दीजिए, लेकिन बाकी धड़ को बहुत पतला कर दीजिए तो स्मार्टनेस खत्म हो जाएगा। बॉडी एकदम बैलेंस होना चाहिए, है ना। ठीक उसी प्रकार से उत्तर भी एकदम बैलेंस होना चाहिए। तो यहाँ पर 25 से 30 शब्दों का था क्रम, फिर 40 से 45, फिर 20 से 30 और 10 शब्द। अब इसी को हम शब्दों का रूप दे करके प्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो इसके पहले हमने आपको बताया अंडरस्टैंडिंग ऑफ द क्वेश्चन, इसमें ये डेटा उत्तर में जाएगा, है ना। अंडरस्टैंडिंग ऑफ द क्वेश्चन के बाद हमने आपको बताया प्रेजेंटेशन, हालांकि इसके बाद पॉइंट मतलब आप समझ सकते हैं, परंतु कुछ एक्सप्लेन करना पड़ेगा मुझे चार्ट आदि के साथ, ताकि उत्तर की व्यवहारिक रूप से गुणात्मकता आप तक संप्रेषित हो सके। ठीक है, तो यहाँ पर अब ये उत्तर हम बनाते हैं तो कैसे बनेगा। उत्तर प्रदेश मतलब यहाँ होगा परिचय, मैं लिख ही दे रहा हूँ परिचय। उत्तर प्रदेश प्रारंभ से ही भारत का, भारत के खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में, खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में अग्रणी राज्य है, अग्रणी राज्य रहा है। क्लियर हो रहा है? क्योंकि अभी भी, अब यहाँ अभी भी के बाद यूपी भारत के कुल खाद्यान्न उत्पादन का सत्रह दशमलव पैंतालीस परसेंट, फिर चावल का, अब यहाँ पे इसको आप छोड़ भी सकते हैं, चावल का बारह परसेंट, गेहूँ का अट्ठाईस दशमलव अठहत्तर परसेंट। अब यहाँ पे आप चाहें तो थोड़ा सा रैंक को थोड़ा स्पष्टता के साथ लिख सकते हैं, मैं बता दे रहा हूँ। जैसे चावल में दूसरा स्थान है, कहाँ पर? भारत में। गेहूं में प्रथम स्थान है, और फिर जो जौ है इसमें भी प्रथम स्थान है। बाकी सब में स्थान तीन के तो बाद है, परंतु फिर भी आप कंट्रीब्यूशन देखिए तो ठीक ठाक है। और कुल खाद्यान्न का देखा जाए तो सत्रह दशमलव पैंतालीस परसेंट। अब यहाँ पे यह स्पष्ट करना होगा, अभी भी, अभी भी अग्रणी है। सभी खाद्यान्नों का, खाद्यान्नों के उत्पादन, उत्पादन का तुलनात्मक, तुलनात्मक अवलोकन।
तुलनात्मक अवलोकन प्रस्तुत है। अब देखो यहाँ तक आपका वही 25-30 शब्द जो हमने कहा था, आप काउंट कर लीजिए, उससे कम ही होगा, ज़्यादा नहीं होगा। और ये डिसिप्लिन अर्थात अनुशासन आपको रखना पड़ेगा। तो ये इंट्रोडक्शन जो है, परिचय, अब यहाँ परिचय लिख करके आप उत्तर नहीं देंगे, ये मैंने इंडिकेट किया आपको, जो यहाँ पर 25-30 शब्दों को मैंने बनाया था ना, परिचय इंट्रोडक्शन, और साथ में जो डेटा हमने कहा था, सभी खाद्यान्न फसलों का जो डेटा, ये यहाँ पे आप प्रस्तुत करेंगे, वही यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है। तो ये अभी तक का जो पार्ट है उसने यह सत्यापित किया या इस स्टेटमेंट को सपोर्ट किया कि जी हाँ, उत्तर प्रदेश भारत में खाद्यान्न फसलों के उत्पादन में अग्रणी राज्य है, ये डेटा बताता है। लेकिन क्या उस क्वेश्चन है, प्रश्न है, मूल्यांकन करें, अर्थात हमें एक अवलोकन की प्रक्रिया, एक मूल्यांकन की प्रक्रिया से इसको गुजरना होगा, गुजरना होगा। कैसे? तो यहाँ पे हमें अब ये बताना पड़ेगा, प्रेजेंटेशन देखिए आप, प्रेजेंटेशन देखिए, कारकों की चर्चा, ये यहाँ पे ख़त्म हो गया, परिचय और खाद्यान्न का डेटा। अब कारकों की चर्चा, जहाँ पे हमें एक चार्ट देना है, साथ में संसाधनात्मक महत्व और हरित क्रांति आदि की तुलना, है ना। तो वे कौन से कारक हैं जिन्होंने उत्तर प्रदेश में खाद्यान्न के या अन्य फसलों के लिए भी, लेकिन यहाँ खाद्यान्न पे ही फोकस करेंगे, तो यहाँ पर कृषि विकास के प्रक्रिया से इसको हम जोड़ करके समझेंगे। यूपी में कृषि विकास के निर्धारक घटक, अब इसको लिखेंगे ना तो माइट बी पॉसिबल कि एग्जामिनर पढ़ के बोर हो सकते हैं। हम यहीं पर एक चार्ट देंगे, जिस चार्ट की चर्चा हमने प्रेजेंटेशन में की थी आपसे। अब यहाँ पर पहले हम लिखेंगे भौतिक कारक। भाई भौतिक कारक तो बहुत महत्वपूर्ण कारक है, है ना, भौतिक कारक। अब इसमें क्या क्या आएगा तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले आएगा स्थलाकृतिक कारक, हम चाहें तो इसको ना भी लिखें, स्थलाकृतिक घटक, जिसमें आएगा मृदा एवं ढाल। अब मृदा में आप सीधे लिख सकते हैं जलोढ़ मृदा, क्योंकि यहाँ पे कौन सी मृदा है हम नहीं पढ़ रहे, यहाँ जलोढ़ मृदा है हम ये पढ़ रहे हैं सीधे। और जलोढ़ मृदा खाद्यान्न कृषि को ढाल, जलोढ़ मृदा जलोढ़ मृदा, और साथ में मैं लिख रहा हूं मंद ढाल, मंद ढाल, ठीक है, और विस्तृत मैदान भारत के कुल का, कुल मैदान का बारह परसेंट, ठीक है। तो मंद ढाल और जलोढ़ मृदा विशेष तौर पर मंद ढाल, यदि ढाल तीव्र होती तो चाय की कृषि भी संभव थी। ढाल तीव्र होता है पर्वतीय प्रदेशों में, जैसे उत्तराखंड जब अलग हो गया उत्तर प्रदेश से, ढाल मंद है तो सिंचाई तो सरल होगा, लेकिन साथ ही खाद्यान्न फसलों को सबसे अधिक सपोर्ट करेगा, है ना। तो मंद ढाल और जलोढ़ मृदा, जलोढ़ मृदा विशेष तौर पर खाद्यान्न कृषि को समर्थन देता है। अब यहीं पर हम एक्सप्लेन कर देंगे। उदाहरण स्वरूप यदि महाराष्ट्र के काली मृदा का उदाहरण लें तो काली मृदा कपास और गन्ने की कृषि के लिए तुलनात्मक रूप से बेहतर होती है, परंतु जलोढ़ मृदा गन्ना या कपास की तुलना में खाद्यान्न फसलों के लिए बेहतर होती है। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश की जो मृदा है वो तुलनात्मक रूप से खाद्यान्न को समर्थन दे रही है, सपोर्ट कर रही है, जिससे कि अधिक उत्पादन की प्रक्रिया में या उत्तर प्रदेश अग्रणी कैसे हो सकता है, ये एक तारतम्यता, एक अंतर संबंध लग रहा होगा यहाँ पर आपको, है ना। तो खाद्यान्न कृषि को समर्थन अर्थात सरलता और सहजता से खाद्यान्न कृषि होगी। अब ये स्थलाकृतिक घटक थे। दूसरा हो जाएगा जलवायु घटक। इसमें दो घटक बड़े महत्वपूर्ण होंगे। पहला होगा तापमान और दूसरी होगी वर्षा। देखो, एक चावल को छोड़ दिया जाए ना, तो चावल को छोड़ दिया जाए, बाकी जितने भी खाद्यान्न फसल हैं, मैं बता रहा हूँ गेहूं, जौ, ज्वार, बाजरा, मक्का, यही है मोटे अनाज, रागी। रागी का उत्पादन हालांकि इसको उत्तर प्रदेश में मड़ुआ कहते हैं, या जो सहारनपुर आदि है वहाँ कोदा कहते हैं, कोदा मड़ुआ को ही पूरे उत्तर प्रदेश में इसको मड़ुआ कहते हैं। तो ओवरऑल जो तापमान और वर्षा की प्रक्रिया है वो इन फसलों को ज़्यादा समर्थन देती है, एक्सेप्ट राइस। राइस केवल ईस्टर्न यूपी में होगा, बाकी उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड में भी आप चले जाइए, एक तो सिंचाई बेहतर है। तो ये सारे प्रोसेसेस खाद्यान्न फसल को समर्थन देते हैं, खाद्यान्न फसल के उत्पादन हेतु बेहतर।
तो इस चार्ट से ही आपने अभी तक बताया कि भौतिक कारण कौन-कौन से हैं जो उत्तर प्रदेश में खाद्यान्न कृषि को सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा आप लिखिए, देखिए सांस्कृतिक कारण। देखो फूड हैबिट बहुत महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश में, खासकर पूरी उत्तर प्रदेश में देखोगे, आज भी प्रयागराज में बच्चे दोपहर में क्लास करना कम पसंद करते हैं। दाल भात सब्जी चोखा चटनी दबा के खाएंगे, चपके खाएंगे और चपके दोपहर में सोएंगे। अच्छी बात है, वो रात में भी स्टडी करते हैं। लेकिन ऐसा क्यों होता है? चावल खाने पे कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अधिक रहने पे जो सैलिवा निकलेगा उससे हल्की नींद आएगी, आप स्लीपी फील करेंगे। अब रोटी वोटी गूंथने उथने बनाने की प्रक्रिया से बेहतर है एक साथ चावल दाल चोखा तो बना ही लेंगे। और या वैसे भी चावल दाल चोखा या सब्जी वहाँ का फेवरेबल है, पूरे प्रयागराज की बात मैं कर रहा हूँ। इसके अलावा विद्यार्थियों के लिए अगर खुद से खाना प्रिपेयर करना है तो ज़्यादा सरल और सहज है। दिन में चपके खाना और फिर थोड़ा बहुत सोना और फिर फ्रेश होकर चाय पानी करके फिर पढ़ाई करना। अच्छी बात है, बुरी बात है, पर आप कोरिलेट कीजिए क्या यह संस्कृति या एक परंपरागत कारक में शामिल है या नहीं। अर्थात या ऐसे भी सोचिए आप, आप पार्टी में गए, खासकर ईस्टर्न यूपी के लोग किसी पार्टी में गए, सब कुछ खाने को मिला, चावल नहीं मिला, तो लगता है कुछ मिसिंग है। दिन में चावल खाने को ना मिले, लगता है कुछ मिसिंग है। मतलब काम है तो ठीक है, बट पेट भर गया, मन नहीं भरा। तो ये फूड हैबिट है। या यहाँ तक कहिए कुछ त्यौहार भी ऐसे हैं, जैसे सिंघाड़े का जो आटा बनता है, गुट्टू का आटा जो बनता है, दशहरा के समय उसका यूज़ होता है। मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ अभी। तो जो उत्तर प्रदेश के खान पान की सांस्कृतिक प्रक्रिया है वो खाद्यान्न के बगैर संभव नहीं है। आज भी वहाँ लोग ब्रेड नाश्ते में नहीं करते। आप देखेंगे किसी के यहाँ ब्रेड और फल लेके आप जाइए, लोग पूछेंगे तबीयत खराब है क्या उसका, ऐसा क्यों पूछते हैं? ब्रेड और फल नॉर्मल कोर्स में लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास अभी भी नहीं खाते। ब्रेड तब खाते हैं जब तबीयत खराब होती है। सुबह में रोटी खाएंगे नाश्ते में, अच्छी बात है, ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक भी है, जंक फूड से बचना है। फ्रूट्स भी तुलना में कम खाते हैं। स्पेसिफिक कि हम नाश्ते में ये फ्रूट्स लेते हैं, ये कहने की बातें ज़्यादा होती हैं, होता कम है। मैंने कहा ना कि आप किसी के यहाँ ब्रेड और थोड़ा सा फल लेके जाइए तो एक आध दो आदमी आपसे ज़रूर पूछेंगे, अच्छा फलां से मिले जा रहे हैं, अच्छा अच्छा तबीयत ख़राब है क्या उनकी, क्यों नहीं फल वल ले जा रहे थे, मुझे लगा ऐसा कुछ। तो ये कल्चरल नॉर्म है। तो ओवरऑल सांस्कृतिक कारक में जो खाद्य संस्कृति है वो फूड से यानी फूड ग्रेन्स ज़्यादा कंसर्न है, और ये खाद्य संस्कृति भी कहीं ना कहीं इसको समर्थन देती है।
है ना। अब ये है तो थर्ड पेपर का क्वेश्चन, लेकिन भूगोल के कारकों के बगैर इसको समझ पाना बहुत बेहतर प्रकार से संभव नहीं था। उम्मीद कर रहा हूं आप मेरी बात को समझ पा रहे हो। अब यहां पर आएगा आधुनिक कारक। आधुनिक कारक, आधुनिक कारक में सबसे पहले हो जाएगा संरचनात्मक कारक। इसमें सबसे पहले होगा सिंचाई। यूपी में 75% सिंचित भूमि है। संकर बीज, रासायनिक उर्वरक, मैंने शॉर्ट में थोड़ा लिखा है, कीटनाशक, वाणिज्यिक ऊर्जा, इन्हीं कारण बेसिकली हरित क्रांति होता भी है। वाणिज्यिक ऊर्जा, है ना, तकनीकी, ये सब इंफ्रास्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स हैं। मैं इंग्लिश टर्म बोल दे रहा हूँ, इंफ्रास्ट्रक्चरल कंपोनेंट। यूपी में सबकी स्थिति बेहतर है और पंजाब की तरह आताताई भी नहीं है, अर्थात रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक पंजाब की तरह बहुत ज़्यादा यूज़ में नहीं होते, यूज़ नहीं आए जाते। साथ ही साथ संस्थागत घटक, इंस्टीट्यूशनल फैक्टर्स, इसमें मुख्यतः आता है भू सुधार, जो खासकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में तो बेहतर पहले से ही था, है ना। भू सुधार, सहकारिता, इसमें और भी बहुत सारे फैक्टर्स आएंगे, बट इनको आप विशेष रूप से महत्व देंगे, इनके वजह से ही हरित क्रांति होता है। और साथ में एक फैक्टर मैं लिख दे रहा हूँ, हरित क्रांति, चूँकि उत्तर प्रदेश से संबंधित रहा है। और अगला फैक्टर हो जाएगा सरकारी नीति। सरकारी नीति, ये सारे फैक्टर्स कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में बड़े सकारात्मक रूप से कार्यशील हैं, कार्यरत हैं, जिसका सुखद परिणाम यह है, खाद्यान्न फसलों के अलावा भी हम देखते हैं जैसे टोटल गन्ने के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कंट्रीब्यूशन लगभग बयालीस परसेंट है, फोर्टी टू परसेंट। उत्तर प्रदेश में जनसंख्या समृद्धि दर उच्च है, लेकिन कृषि का समृद्धि दर जनसंख्या से लगभग डेढ़ गुना ज़्यादा है। ये बहुत सुखद है।
हालांकि जनसंख्या समृद्धि दर यदि और कम हो जाए, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, तो ओबियसली लाभ और बढ़ सकता है। लगभग 55 भारत का और 59% यूपी का जनसंख्या सीधे बेस करता है रोजगार के लिए कृषि पर। अब ये सब कृषि की विशेषताएं हैं, प्रश्न के उत्तर में हमें उन सबको नहीं देना, क्योंकि प्रश्न के उत्तर का एक डिसिप्लिन होगा, एक अनुशासन होगा, है ना। ये चार्ट बताता है कृषि विकास के निर्धारक घटकों में कि खाद्य संस्कृति, खाद्य संस्कृति में खाद्यान्न को प्राथमिकता, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, खाद्यान्न को प्राथमिकता इसलिए उत्पादित होता है, है ना। और ये ध्यान रखिएगा, जलोढ़ मिट्टी खाद्यान्न के लिए, मंद ढाल खाद्यान्न के लिए, विस्तृत मैदान खाद्यान्न के लिए, ये सब खाद्यान्न के कृषि को सपोर्ट करते हैं। लेकिन इसके अलावा भी कई हम पॉइंट्स को थोड़ा सा विश्लेषित करेंगे, मूल्यांकित करेंगे। कैसे करेंगे अब देखिए, तो भारत और साथ में भारत से जो तुलना था खाद्यान्न फसलों के उत्पादन का यूपी का, वो तो कर दिए थे, लेकिन मैदान का नहीं किए थे। यहाँ मैं मैदान को समेट देता हूँ। भारत यूएसए के बाद भूमि संसाधन में विश्व का दूसरा धनी राष्ट्र है। राष्ट्र है। एवं यूपी भारत में भूमि संसाधन में सर्वाधिक धनी है, धनी राज्य है, जो कुल मैदान का 12% उपलब्ध है या है केवल। अब देखो, यहाँ आप सोच रहे होंगे कि सर यहाँ भारत का विश्व से तुलना करने की क्या आवश्यकता है, क्योंकि भारत यदि विश्व में बहुत ज़्यादा मैदान रखता है और उसमें भी सबसे धनी यूपी है, तो ओबियसली यूपी बहुत ज़्यादा धनी हो गया फिर कंपैरिजन के प्रोसेस में। तो कुल का 12% है, क्लियर हो गया। साथ ही यूपी की कुल कृषि भूमि का 75% भाग सिंचित है। क्लियर हो गया? 75% भाग सिंचित है। अब यहाँ पे आप चाहो तो एक मानचित्र दे सकते हो। उत्तर प्रदेश का जो लो, लोकेशन है, मैं बता रहा हूँ कैसे, छोटा सा एक, जरूर नहीं है कि पूरे प्रोसेस से आप बनाइए उसको। अब यहाँ पे आप कलर चेंज करके पर्वतीय भाग को छोड़ करके थोड़ा सा ऐसे इंडिकेटिव बना दिया जाता है। यही अपना उत्तर प्रदेश हो गया। मध्यवर्ती मैदान के लगभग ये बीच में अवस्थित है। तो एक जो है यूपी 12% मैदान, तो ये एक प्रेजेंटेशन हो गया। क्लियर हो गया। पश्चिमी यूपी हरित क्रांति का प्रमुख क्षेत्र एवं पूर्वी यूपी के 9 जिले, पूर्वी यूपी के 9 जिले हरित क्रांति के क्षेत्र हैं। अब देखो, हरित क्रांति से क्या भारत में चेंज आया ये सबको पता है, और आप चाहें तो यहाँ भी एक मानचित्र दे सकते हैं उत्तर प्रदेश में। अब आप यहाँ पर भारत का नहीं, अब आप यहाँ पर उत्तर प्रदेश का मानचित्र बनाइए, और ये बहुत टफ नहीं है, मैं बिल्कुल क्लैरिटी से आपको बोल रहा हूँ। ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्र है ना, ये ये हरित क्रांति का क्षेत्र है। इसके अलावा जो गोरखपुर, देवरिया आदि का क्षेत्र है, ये वाला 9 जिला जो है, महाराजगंज आदि भी इसमें आ जाएगा, ये दूसरे चरण में हरित क्रांति हेतु चयनित। भाई जहाँ हरित क्रांति हुआ, हरित क्रांति का प्रथम चरण जो था वो पूरी तरह से गेहूं के लिए ही था, और दूसरे चरण में फसलों का विविधीकरण किया गया, अर्थात जो स्थानीय फसल थे उनको प्राथमिकता दी गई। तो इधर वाले में गेहूं, ज्वार, बाजरा, खासकर बाजरा कृषि बहुत ज़्यादा और जौ का कृषि बहुत ज़्यादा होता है। और पूरे इस बुंदेलखंड को छोड़ दिया जाए, ये मिर्ज़ापुर और ये जो मिर्ज़ापुर प्रयागराज इसमें शामिल होगा, मिर्ज़ापुर और सोनभद्र को छोड़ दिया जाए तो ये पूरा का पूरा क्षेत्र जो है ये चावल प्लस मक्का के लिए, अर्थात खाद्यान्न फसल इतनी ही है ना। साथ में ये वाला हो जाएगा मोटा अनाज जो बुंदेलखंड है, मोटे अनाज। अब ये क्षेत्र बताता है कि भाई सिंचाई का विकास कम भी हुआ है तब भी उत्पादन की प्रक्रिया में खाद्यान्न फसलों को प्राथमिकता क्यों मिल रहा है। हरित क्रांति एक मेजर कंपोनेंट है जो सपोर्ट करेगा। आ रहा है समझ में? साथ ही साथ पश्चिमी यूपी में सिंचाई बिरासी परसेंट से अधिक, पूर्वी यूपी में ये लगभग हो जाता है बहत्तर परसेंट और मध्य यूपी में लगभग हो जाता है पैंसठ दशमलव पैंसठ परसेंट मान लीजिए, पैंसठ दशमलव आठ है। बुंदेलखंड में कम है, बुंदेलखंड में ये कम है, साठ परसेंट से कम। तो सिंचाई एक बहुत बड़ा फैक्टर है ना, सिंचाई एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो सपोर्ट करेगा। क्लियर हो रहा है नहीं हो रहा है? और साथ में आप बाकी थोड़ा सहकारिता आदि को भी कारक के तौर पे शामिल कर लेंगे। तो ओवरऑल आप देखिए यहाँ पे मूल्यांकन के प्रक्रिया में कुछ पॉइंट जो चार्ट से संबंधित थे उनको शामिल कीजिए। जैसे इसको भी आप थोड़ा सा मूल्यांकन में लेके आइए, ये मैं बताता हूँ कैसे, ताकि एग्जामिनर को वो हाईलाइटेड दिखे। मैं बता रहा हूँ कैसे। यदि हम महाराष्ट्र, यदि हम महाराष्ट्र की काली मृदा से यूपी के जलोढ़ मृदा की तुलना करें ठीक है, काली मृदा कपास एवं गन्ना हेतु अधिक अनुकूल है। वहीं यूपी की जलोढ़ मृदा खाद्यान्न फसल हेतु अधिक अनुकूल। हालांकि गन्ना का सबसे बड़ा उत्पादक यूपी है, ऐसा नहीं उत्पादन गन्ने का नहीं होगा, बट प्राइमा फेसिया मतलब प्राथमिक, जैसे आपसे पूछा जाए क्या खाना पसंद करेंगे, सपोज कीजिए आप चावल खाना पसंद करते हैं या गेहूं का रोटी खाना पसंद करते हैं, तो एक हुआ चॉइस कि भाई मैं रोटी ही खाऊंगा या मैं चावल ही खाऊंगा, दूसरा हुआ चावल आप खाएंगे बट है नहीं, तो भूखे तो रहेंगे नहीं, फिर रोटी खाएंगे आप। तो प्राथमिकता वाइज ये खाद्यान्न फसल हेतु अधिक उपयुक्त है, बेहतर है। अब इस प्रकार के जो पॉइंट्स होते हैं ये बड़े सारगर्भित विश्लेषण से संबंधित पॉइंट्स हैं, जो यहाँ तक बताते हैं कि मिट्टी का होना ही किस प्रकार के फसल का उत्पादन होगा इसका निर्धारण केवल मिट्टी के होने से ही नहीं होता। मिट्टी का जो प्रकार है वह भी निर्धारित करता है कि वहाँ किस प्रकार के फसल का उत्पादन होगा। क्लियर हो रहा है? तो ये सारे फैक्टर्स मिलकर के उत्तर प्रदेश को खाद्यान्न फसल के उत्पादन के प्रक्रिया में टॉप पर ले जाते हैं। इसके लिए आपने क्या क्या दिया इस प्रश्न के उत्तर में? आपने सबसे पहले बताया जी हाँ ये सत्य है, सच, सच है या इट्स ट्रू कि UP got top rank in terms of the food production. It contributes almost seventeen point means eighteen point eighteen percent आप कह सकते हैं। And all the food grains such as rice, wheat, barley, jowar, bajra, maize and millets. Concerned to the production of UP, UP got top rank collectively. Wheat में टॉप रैंक है, बार्ली या जौ में टॉप रैंक है, राइस में सेकेंड रैंक है। अब आप समझ सकते हैं भारत के दो सबसे बड़े खाद्यान्न फसल हैं चावल और गेहूं, एक में दूसरा स्थान है। और सबसे बड़ी बात है वेस्ट बंगाल कुल चावल का भारत के 16% उत्पादित करता है, पंद्रह दशमलव समथिंग है, सोलह मान लीजिए, और यूपी करता है बारह परसेंट। यानी सेकेंड रैंक तो है पर परसेंट में बहुत कम नहीं है। तो ये सारे फैक्टर्स हैं और तब आप लिखेंगे, कंक्लूजन दें तब भी चलेगा, नहीं दें तब भी चलेगा, क्योंकि आप विश्लेषित कर चुके कि उत्तर प्रदेश खाद्यान्न फसलों के उत्पादन के प्रक्रिया में क्यों टॉप पर है। आ रहा समझ में? अब यहीं पर फिर आप दस शब्दों का एक निष्कर्ष ले लेंगे और उत्तर आपका कंप्लीट हो जाएगा।
ठीक है, उम्मीद करता हूं आप इस उत्तर के गुणात्मकता को, प्रस्तुतिकरण यानी प्रेजेंटेशन के बारीकियों को, किस प्रकार के टर्म्स पे, किस प्रकार के पॉइंट पे कितने शब्द खर्च करने हैं, कहाँ कौन सा डायग्राम देना है, कहाँ कौन सा मॉडल देना है, कहाँ कौन सा चार्ट देना है, उन सबको बेहतर प्रकार से समझ सके होंगे। हालांकि ये प्रश्न, इसका विश्लेषण थोड़ा लंबा चला क्योंकि इसमें बहुत सारे तथ्य और भी हैं, परंतु एक सौ पच्चीस शब्द में ही लिखना है। दो सौ शब्द के बराबर भी यदि आए या दो सौ शब्द में भी आए तो आप लिख सकते हैं। थर्ड पेपर इकोनॉमिक्स के साथ या इकोनॉमी में कंसर्न होकर आया है, परंतु इसके आधार, इसकी जड़ें भूगोल से ही हैं, इसलिए इसका विश्लेषण इवेल्युएशन मैंने किया। तो मिलते हैं अगले प्रश्न के विश्लेषण के साथ। सुरक्षित रहिए, कोविड अभी पूरी तरह समाप्त नहीं हुआ, हालांकि लगभग समापन की ओर है। लॉक्ड रहिए, डाउन मत रहिए और बेहतर तरीके से तैयारी कीजिए। एस आर I T के अर्थात उत्तर लेखन के इस कौशल आर्ट को सीखिए और बेहतर अंक के साथ चयनित होइए। Thank you and all the best.